आज किसानों को द्वारत बंद बुलाया गया है इसके समर्थन में हम लोगों ने आज बारत बंद किया है और विहार सरीफ को आज हम लोग बंद करा रहे हैं और हम यह सरकार से मांग करते हैं किustaनों को एम स्पी मिलना चाहिए है उसकी गारंटी होनी चाहिए और भी जो किसानों के मुद्डे हैं मैं उसका सपोर्ट करता हूं और मैं चाहता हूं कि वो सारी मांगें की पूरी हो क्योंकि किशान इस देश के अन्न दाता है और किशान यदि रहेंगे सुखी तभी हम लोग हैं हमारा देश भी किसी प्रधान देश है इसलिए उसकी समस्याइं इतनी बड़ी है कि इसलिए हम लोग उस सब उनकी समस्याओं से प्रभावित हैं उनसे प्रभावित होकर हम लोग आज बंद का अहवान किया है और बंद बुलाया है किशान के समर्थन मेरा नाम सुही कुमार क्या कार्श कर रहे हैं आज पूरे भारत में जो किसान बिरोधी कानून पास हुई है उसके हम लोग ख़डा हुए है और हमोग पूरे इंदुस्तान के किसानों के साथ हैं यही मैं मैंसेज देना चाहता हूं कि भारत किसानों मद घबनाना पुरा भारत आपके शाहत है बास नहीं नहीं लेती है जो कि अगला कदम क्या होगा अब तो आंदोलन चलेगी सरक्ष से लेके संसत तक चलेगी यह फास्टिस्ट सरकार है आप देख रहे हैं यह सोसनात्मक सरकार है इसलिए यह आंदोलन जारी रहे किया नाम हो आपका मैं रवी जोती कुमार कॉंग्रेस का पत्यास कि किसानों के विरुध में यह तिन कानून काला कानून जो मोडी सरकार ने बनाया है उससे पूरे भारत के चिशान मरमहत है इस काला कानून के बज़स इस पूरा किसान आंदोलित है आउसे समर्थन में पूरा देश की जंता, पूरे भारत की जंता जिरोड पर है, आज भारत बंग किसानों के आंदोलन के समर्थन में हम लोग कर रहा है। करने का काम कर रहा है, और यह संहर्ष हमेशा जारी रहेगा जबता के कानून बापस नहीं होता है। किसानों का साथ देने के लिए हम लोग सब्सक्राइब उतर गया है। सिर्फ महां का धुन्दन ही नहीं, आज पूरी जंता भी सब्सक्राइब उतर गयी है। जिस तरह से बर्तमान की निलंकु सरकार किसानों पर जुल्म ढ़ा रही है। अब बिहार की ही बात को लिजिए, धान कटे हुए एक महिना हो गया। एक जुनतल धान भी किसी जिले को खाईडारी नहीं हुए है। क्या नाम हो आपको। दिलिप कुमार, जिला ज्यक्स, नहांदा जिला कंग्रेस कमा। किसान बिरोधी कानूनों को निरस्ट करवाने के लिए, आज अखिल भारत किये किसान महासभा, महाकथबंधन और दूसरे किसान संगटनों की योर से, आज सड़कों पर उतर करके, हम भारत बंद को काम्याब कर रहे हैं। तो बिहार के भी किसान धीरे-धीरे सड़कों पर आ रहे हैं। और ये बंद की काम्याबी इस बात का सबूत है कि ये कानून जो है, ये नहीं बने चलेगा, बोधी सरकार को इसको द्रस्ट करना पर रहे हैं। अगर ये कानून बापस नहीं लेती है, तो फिर अगला कदम क्या होगा। अगला कदम तो दिल्ली में अखिल बात्य किसान संगर समनवे समझती तै करेगी, उसको हम लोग फॉलो करेंगे। लेकिन बिहार में भी वो जो कानून आये हैं, तीनों कानूनों के बारे में वो जागरिती और पराली जलाने का जो अध्यादेश लाया गया है, जो नया बिजली कानून लाया गया है, इन कानूनों के बारे में किसानों को गरीबों को भी जानकाई दिया जाएगा। क्या नाम हूँ आपको पाल बिहार इलाल अखिल बारतिय किशान महा सभाग के जिला सचिव और राश्चिय पार्शत